आठ महीनों से ज़्यादा का वक्त बीत चुका है, मणिपुर दर्द दंगों का दंश अभी तक झेल रहा है। मैं इस वक्त मणिपुर की राजधानी इम्फाल में मौजूद हूँ। मेरे पीछे आपको एक राहत शिविर, एक कैंप नजर आएगा। लगातार हो रही हिंसा के बीच अब लोग पिछले साढ़े आठ महीनों से कैंप्स में रह रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको ये जानकारी दे दूं कि ये कोई सरकारी कैंप नहीं है। इसे सात महिला सामाजिक संगठन जो हैं वो इस कैंप की देखरेख करती हैं। उनके द्वारा यहाँ पर सारा देखरेख और खान पान के रहने का जो पूरा तामझाम है उसका ध्यान रखा जाता है। आप कैंप की तैयारी भी देखते जाइए साथ में किस तरह से, क्योंकि साढ़े आठ महीने से ज़्यादा का वक्त बीत चुका है। भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन की जो सरकार है किस तरह से लगातार अपने सभी वायदों पर फेल हुई और उसके बाद किस तरह से जब हिंसा साढ़े आठ महीने पहले शुरू हुई तीन मई 2023 को, उसके बाद से लगातार जो स्थिति है वो बद से बदतर होती चली गई। हमने लगातार देखा किस तरह से नए साल की शुरुआत में भी चार लोगों की हत्या हुई थी, कई लोग घायल हुए थे। उसके बाद से जो स्थिति है जस की तस बनी हुई है। मेरे पीछे राहत कैंप है और ये इस कैंप का जहाँ क्योंकि खाना यहाँ पर तैयार होता है, आपको महिलाएं यहाँ पर नजर आ रही हैं। महिलाओं से भी बात करके जानने की कोशिश करेंगे कि स्थिति कैसी है, साढ़े आठ महीनों के दरमियान इन्होंने क्या क्या यहाँ पर देखा है। मोहित से मैं कहूँगी आप इस तरफ आइए, आपका इनसे बात करें पहले आप। जी हाँ, आप लोग हिंदी में बात कर लेंगे, कुछ सवाल हो ना। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम आकाश है।
आकाश, आप यहाँ पर इस कैंप में देख रेख करते हैं कुछ काम?
नहीं, हम यहाँ इस कैंप में इनमेट हैं। इस कैंप का इनमेट है। हाँ, इनमेट।
कितने लोग इस कैंप के अंदर रह रहे हैं?
अभी तो सिक्सटी सेवेंटी ऐसे ही है।
साठ सत्तर लोग।
हाँ।
महिलाएं हैं, बच्चे हैं और और कौन कौन यहाँ रह रहा है?
महिलाएं, बच्चे, मर्द सब मिलाकर सिक्सटी सेवेंटी ऐसे है अभी।
साठ सत्तर लोग यहाँ रह रहे हैं। कितने कितने समय से लोग रह रहे हैं यहाँ पर?
यहाँ से मई से रह रहे हैं।
मई से रह रहे हैं, जब हिंसा की शुरुआत हुई साढ़े आठ महीने से पहले से।
हाँ।
अच्छा, मुझे लगता है हमें महिलाओं से बात करने की ज़रूरत है, लेकिन आपको मैं यहाँ पे पहले स्थिति दिखा दूँ। मैं कहूँगी मोहित से, क्योंकि आप तस्वीरें आपको दिखाएं। ये कैंप है, साठ सत्तर लोग, जैसा कि उन्होंने बताया, यहाँ पर साठ सत्तर लोग रहते हैं, जिसमें महिला, मर्द और बच्चे सभी शामिल हैं। आपका नाम बात करेंगे? ओके ठीक है मोहित, पोजीशन। आपका नाम क्या हुआ?
संगीता।
संगीता नाम है आपका। कब से आप यहाँ रह रही हैं और यहाँ क्या देखती हैं आप?
बहुत देखता है, क्योंकि उधर से हम लोग वापस आने का इधर में तो हम लोग दिल भी खुश हो रहा है। अभी क्या क्या बताएगा पता नहीं हम लोग क्या क्या।
कि कितने कब से आप यहाँ पे रह रही हैं?
तीन महीने।
तीन महीने से।
हम्म।
कहाँ रहती थी? आपका घर हिंसा का शिकार हुआ था क्या?
पहले हम मोरे में रहता था और मई डे थ्री में हम लोग यहाँ में आ गया।
और वो उधर में मेरा बाबा का दोस्त लोग का घर में रहता था और कुछ काम भी नहीं है, इसलिए हम आप इधर
काम नहीं है। कुछ काम करती थी आप?
इधर में तो क्या काम करेगा हम लोग, बच्चा भी है, दो दो बच्चा है, इसलिए क्या काम करेगा इधर में तो।
पूरे पूरे परिवार के साथ यहाँ रह रही हैं आप?
नहीं नहीं, सिर्फ हम और मेरे दोनों बेटी, मेरा पति भी नहीं है, गुजर गया, पाँच साल हो गया, इसलिए हम इधर में आके रह गया और दिल भी बहुत थोड़ा सुकून मिल रहा है।
अच्छा।
अभी क्या होगा क्या नहीं होगा पता नहीं अभी।
आपको क्या क्या मुश्किल का सामना करना पड़ा इतने समय में आप, क्योंकि आप बता रही हैं आप कहीं और रहती थी, यहाँ पर आई, वहाँ कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद आपको यहाँ आना पड़ा?
हाँ, कुछ हो रहा था उधर में तो, क्योंकि उधर में तो कुछ काम भी नहीं है, कुछ पैसा कमाने का भी कुछ भी नहीं है, इसलिए हम लोग इधर आ
आप लेकिन घर छोड़कर क्यों आई? आपका घर, आपका घर, आपके घर के आसपास भी लोग आए थे, वहाँ पर भी हमला हुआ था, कुछ इस तरह की स्थिति बनी थी?
हाँ, क्योंकि हम लोग उधर में तो हम लोग का एरिया में तो सिर्फ, क्योंकि हम लोग मिक्स में रहता हम लोग का एरिया तो, और हम लोग का एरिया का नाम तो शांति नगर है, शांति नगर, क्योंकि उधर में तो तमिल भी रहता है, मुस्लिम भी रहता है और नेपाली भी रहता है। हमला किया और साढ़े आठ बजे नौ बजे में कॉल आया, कॉल आके और कम, मणिपुर कमांडो लोग आके हम लोग और उस लोग का कैंप में, कैंप में हम लोग लेके गया। बहुत डर से हम लोग लेके गया, चप्पल भी नहीं पहनता और बच्चा भी एक कपड़ा भी नहीं है, मेरा बेटी एक कपड़ा भी नहीं है, चप्पल भी नहीं है। हम लोग बहुत मुश्किल से उधर से हम लोग रहा और नाइन डेज हम लोग वो के एल पी में हम लोग रुकता था नाइन डेज में, उधर में भी बहुत मुश्किल से रुकता था हम लोग। और क्या क्या गुजरने पड़ा तो मालूम नहीं,
अभी आगे कुछ क्या होगा, कुछ कहा गया कब तक इस कैंप में रहना पड़ेगा अभी आपको?
पता नहीं हम लोग कब तक नहीं।
राहुल गांधी पहले आए थे यहाँ पर, मणिपुर आए थे, आपने सुना होगा, देखा होगा, वापस आ रहे हैं वो भारत जोड़ो न्याय यात्रा लेकर। आपको कुछ कहना है, क्या उम्मीद है आपको राहुल गांधी से, Congress से, भारत जोड़ो न्याय यात्रा से?
अगर वो राहुल गांधी आने से हम लोग फिर हम लोग मैं हम लोग को घर में वापस जाने जाने माँगता है अभी हम लोग, क्योंकि इधर में रह के हम लोग क्या करेगा, हम लोग हम लोग तो मेरा हम लोग को घर चाहिए, यही उम्मीद है हम लोग। हम लोग वापस हम लोग को घर जाने माँगता है इस अभी भी। अभी इधर में बहुत मुश्किल से रहता है, क्योंकि मेरे दोनों बेटी भी है और कुछ काम भी नहीं है, क्या करेगा। और दोनों बेटी तो खाएगा पिएगा बोलता, पर हाथ में एक रुपया भी नहीं है, हम लोग क्या करेगा। बहुत मुश्किल से हम लोग रहता है इधर में और हम लोग नहीं नहीं जाता, क्योंकि इधर में हम लोग रहेगा करके हम लोग परमिशन लिया। और हम लोग को इनमें हम लोग को कमेटी लोग भी बहुत हम लोग को देखता था, बहुत केयर भी करता था हम लोग का, हम लोग जो चाहिए वो लोग देता था। बहुत अच्छा है ये हम लोग का कमेटी लोग, वॉलंटियर लोग भी बहुत अच्छा से हम लोग देखभाल किया। और जो चाहिए, अगर हम लोग बीमार होने से भी ये लोग हॉस्पिटल लेके गया, बहुत मुश्किल, बहुत हम लोग अच्छा से केयर किया ये लोग।
विमेंस की स्थिति क्या है यहाँ पर, क्योंकि कुछ वक्त पहले पूरे देश ने देखा था महिलाओं के साथ क्या यहाँ पर हुआ, उसके बाद से अब तक महिलाओं की स्थिति यहाँ पर क्या है?
इसके बाद तो हम क्या बोलना, हम लोग हम लोग नहीं मालूम वुमेन का तो क्या क्या बोलना है, क्योंकि हम हम लोग
आप सुरक्षित महसूस कर रही हैं, आप सेफ फील कर रही हैं इधर पे?
हाँ इधर में तो हम सेफ है, सेफ है। अभी क्या करेगा, कब
इस कैंप में सेफ है? मणिपुर में आपको लग रहा है आप सेफ हैं, महफूज हैं?
मणिपुर में हम लग रहा है सेफ, और सेफ भी, सेफ होने से भी हम लोग किधर से शुरू होएगा, किधर से हमला करेगा, अभी हम लोग पता नहीं है। इसलिए हम इधर में तो हम सेफ है, कैंप कैंप के अंदर तो हम लोग सेफ है, और बाहर जाने से हम लोग क्या करेगा कुछ पता नहीं, कहाँ से शुरू होएगा, कहाँ से वो लोग करेगा, हमला करेगा। इसलिए हम लोग अच्छा इधर में, बाहर में तो हम लोग सेफ नहीं, इधर में तो हम लोग सेफ है। अगर हम लोग बाहर जाने मांगते हैं और हम लोग का कैंप का वॉलंटियर हम लोग साथ लेके गया, इधर जाने मांगता भी वो लोग कैंप के साथ हम लोग लेके वॉलंटियर लोग लेके गया हम लोग। इधर में तो सेफ है, बाहर में तो हम नहीं मालूम, पर बहुत मुश्किल से हम लोग इधर में रिया। अभी थोड़ा फील फीलिंग थोड़ा कम हो गया अभी।
ठीक है, देखिए मैं आपको, हम क्योंकि अंदर यहाँ व्यवस्था कैसी है और कैसे लोग रहने के लिए मजबूर हैं यहाँ पर, क्योंकि साढ़े आठ महीने पहले जो हिंसा हुई और उसके बाद से लगातार लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ा, हज़ारों घर आग के हवाले हो गए, मंदिर, मस्जिद, चर्च, पुलिस थाने सब कुछ आग के हवाले हो गया और उसके बाद से लोग लंबे वक्त से इस तरह शिविरों में आकर रहने को मजबूर हैं। सरकार से अब वो महफूज महसूस नहीं कर रहे, सरकार से उन्हें उम्मीद कुछ नहीं है। छोटे-छोटे बच्चे और उनको लेकर किस तरह से देखिए यहाँ पर जो सारी माताएं हैं वो यहाँ पर इस वक्त रह रही हैं। क्या नाम है आपका?
धक्का
कब से आप कैंप में रह रहे हैं यहाँ पर?
चार महीने पाँच महीने हो गए हाँ हाँ हाँ।
पाँच से सात महीना हो गया। क्यों आपको यहाँ पर आना पड़ा? क्या मतलब आपका घर भी, क्योंकि कई घर जल,
घर भी जल गया और क्या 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 बोलेगा वो इस लड़ाई में ना घर भी सब जल गया, इसलिए वो आ गया और कैंप में आके ना ऐसे ऐसे इधर कैंप खोला है, इसलिए यहाँ रहता है।
पूरे परिवार के साथ आप यहाँ रह रहे हैं?
हाँ, हम परिवार हम लोग
कितने लोग हैं परिवार में?
से मेरा पोता, मेरा मेरा बेटी, ऐसे ऐसे।
बेटी। कुछ काम करते थे आप, सब काम छूट गया, यहाँ पर आप आ गए।
पहले तो हम काम करते थे, मैकेनिक थे, हाँ ये जो मैकेनिक थे, लेकिन वो लड़ाई में पूरा घबरा के हम लोग।
कुछ सरकार ने कभी नहीं किया? कोई मदद सरकार की तरफ से नहीं आया आप लोगों को?
अभी अभी तो नहीं,
सात आठ महीने में कभी कोई मदद नहीं मिली?
मदद तो क्या क्या बोलेगा, मदद तो खाना वाना वो तो दे दिया, वो तो, वो तो कुछ भी नहीं।
राहुल गांधी आ रहे हैं फिर से भारत जोड़ो न्याय यात्रा लेकर। पहले भी आपने देखा होगा आए थे राहुल गांधी मणिपुर। आपको लगता है कुछ ओ, क्या कुछ क्या उम्मीद है आपको राहुल गांधी सर भारत जोड़ो न्याय यात्रा से?
अरे तो थे, थे, वो तो थे, तो क्या करेगा इसमें, झगड़ा झगड़ा तो ऐसे ही अभी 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 चल रहा है, तो क्या करेगा हम लोग तो ऐसा ऐसा कहना चाहता है, एकदम कंप्लीट ख़त्म करके ना हम लोग उधर मेरा मेरा घर, मेरा गांव चला जाए।
आप किसी गांव में कहीं रहते थे, कितने लोग वहां से यहाँ आए और गांव में स्थिति क्या है, वहां क्यों नहीं जा सकते अब आप वापस?
अभी अभी वो क्या क्या बोलेगा, बंकर उगर है ना, वो राइफल वो, वो <laughs> बराबर शूट करता है, इसलिए नहीं जा सकता है।
आवाज़ आती है, राइफल की गोलियों की आवाज़ आती है, ऐसा कह रहे हैं आप?
पता नहीं, अभी तो इतना साल तक नहीं जा सक, नहीं, नहीं गया उधर आने से ना, अभी तक नहीं गया। तो बराबर बोलता है, ओ क्या कर रहे तुम लोग, आओ, क्या कर रहे हैं अभी, ऐसे ऐसे चिल्लाने का आवाज़ तो आने का वो हम तो नहीं सुनता है, हम, हम तो आ, आ गया ना।
आप लोगों को सुन रहे हैं क्योंकि वो अपने घर में जब नहीं जा सकते हैं, जैसा कि वो बता रहे हैं, क्योंकि घर पूरा का पूरा गांव आग के हवाले कर दिया गया, धमकी दे रही है, दी जा रही थी। तो मेडिकल सेक्शन भी यहाँ पर इन लोगों के लिए व्यवस्था की गई है कि अगर कोई आ, चाहे ना चाहे बीमार हो जाता है तो उसको दवा पानी समय रहते दिया जाए, क्योंकि अचानक इस वक्त किसी को अस्पताल ले जाना ऐसी परिस्थिति शहर के अंदर नहीं है। और ये आप इम्फाल जो कि राजधानी है मणिपुर की, वहाँ की तस्वीर आप देख रहे हैं, वहाँ का ये राहत शिविर है और ये राहत शिविर भी महिलाओं द्वारा, कुछ महिलाओं के सामाजिक संगठन द्वारा चलाया जा रहा है। आगे बढ़ते हुए देखिए यहाँ पर ये पूरा आंगनबाड़ी सेंटर दरअसल था जिसको इस वक्त कैंप में बदला गया है, यानी कि आंगनबाड़ी जिसमें छोटे बच्चों को पढ़ाया जाता था।
साढ़े आठ महीने में क्या फ़ायदा है? कुछ नहीं है ना। अपना रहने वाला मोदी सरकार ने क्या करके दिया? कुछ भी
क्यों आप यहाँ आए? कौन से गांव में आप रहते थे और यहाँ आपको आना क्यों पड़ा?
उन्हें भगा रहा है तो हम लोग कहाँ रहेगा फिर? हम लोग रहने का जगह नहीं है।
सरकार से कोई मदद मिली साढ़े आठ महीनों में? कभी कोई सरकार का आदमी आया आपके पास?
अब अभी तक तो कोई आया ही नहीं है। हाँ, राहुल गांधी सर एक बार आया था, सबको मिल के गया, वही बात है।
फिर आ रहे हैं राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा लेकर, यहीं से शुरू कर रहे हैं। आपके न्याय के हक वो मांगेंगे, न्याय की बात वो करेंगे। क्या उम्मीद आपको है उनसे?
हम लोग को उम्मीद क्या है, हम लोग अपना जगह में भेज दो, शांति बनाओ अपना देश को। हम लोग भी भारत के आदमी है। मणि- मणिपुर भी तो कौन सा अलग कंट्री है, अपना INDIA तो है। अपना देश में हम लोग शांति से रहने नहीं सकते, हम लोग कहाँ में जाके रहेगा, वही बात है।
आप बात करेंगे अंकल?
हिंदी नहीं आता? अम्मा को? अम्मा को भी नहीं आता, कोई बात नहीं। लेकिन देखिए, जैसा वो बता रहे थे कि सरकार की ओर से साढ़े आठ महीनों में कोई मदद नहीं मिली इनको। उम्मीद है अब राहुल गांधी से, Bharat Jodo Nyay Yatra से, जब ये यात्रा आएगी तो यहाँ पर राहुल गांधी इनके हक की बात करेंगे। जो अन्याय पिछले साढ़े आठ महीनों से भारतीय जनता पार्टी के डबल इंजन की सरकार इनके साथ मणिपुर में कर रही है, उस अन्याय के खिलाफ न्याय की मांग वो करते नजर आएंगे। संसद से लेकर सड़क तक लगातार मणिपुर का मुद्दा न केवल राहुल गांधी बल्कि पूरे पूरा भारतीय राष्ट्रीय Congress, Congress का हर एक नेता उठाता रहा है और आगे भी इस मुद्दे को ऐसे उठाते रहेंगे। भारत जोड़ो न्याय यात्रा की शुरुआत चौदह जनवरी से हो रही है और इस यात्रा की शुरुआत राहुल गांधी के नेतृत्व में यहीं से होगी, मणिपुर के इम्फाल जो कि राजधानी है वहीं से की जाएगी। ये राहत शिविर की तस्वीरें आप देख रहे हैं। कुछ और मैं कहूँगी क्योंकि ये तस्वीरें किस तरह से लोग मजबूरी में अपना बना बनाया बसा बसाया घर, अपना आशियाना छोड़ कर आए हैं यहाँ पर, क्योंकि सब कुछ बर्बाद हो गया, राख हो गया, जल गया। छोटे छोटे बच्चे देखिए कैसे पूरा पूरी व्यवस्था एक एक कमरे के अंदर दस दस परिवार की की गई है कि दस दस परिवार, पंद्रह पंद्रह परिवार, पूरा पूरा घर उठकर यहाँ आया है, रहने को मजबूर है। और ये भी सरकारी, मैं बार बार दोहरा इसलिए रही हूँ क्योंकि आपको याद रहे कि साढ़े आठ महीने में भाजपा अक्सर जहाँ कहीं चुनावी रैलियों में जाती है तो डबल इंजन की सरकार होने का दावा करती है और कहती है कि ये सरकार बन जाएगी तो आपको पूरा फायदा मिलेगा और एकदम स्मूथ व्यवस्था रहेगी। लेकिन ये देखिए, भारतीय जनता पार्टी की असल स्मूथ व्यवस्था जो है वो ये है, केंद्र में भी राज्य में भी। ना आज तक साढ़े आठ महीनों में एन बीरेन सिंह जो कि मुख्यमंत्री हैं उन्होंने इस्तीफा दिया और छत्तीस सेकंड से ज्यादा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी मणिपुर पर नहीं बोल पाए। तो ये असलियत है भारतीय जनता पार्टी का, ये उनका काला सच है जो तस्वीरों में आप देख रहे हैं किस तरह से यहाँ के लोग जो हैं मजबूरी में रहने को मजबूर हैं। मजबूरी में यहाँ पर एक अपना घर, अपना सब कुछ घर बार छोड़ के, आशियाना छोड़ कर यहाँ आए हैं पूरा पूरा परिवार लेकर, और ये यहाँ इस तरह से रहने को लोग मजबूर हैं। कहते हैं एक आंसू भी डुबाने के लिए काफ़ी है, फिर यहाँ तो हर आंख ही दरिया है। मणिपुर भारतीय जनता पार्टी के दस सालों में सबसे बड़ी असफलता, नाकामी, फेलियर का प्रमाण है। और Bharat Jodo Nyay Yatra जिसकी शुरुआत राहुल गांधी मणिपुर से करने जा रहे हैं, इस यात्रा के जरिए Congress मणिपुर के लिए न्याय की मांग करेगी। जो अन्याय पिछले साढ़े आठ महीनों से भारतीय जनता पार्टी के डबल इंजन की सरकार मणिपुर, मणिपुर वासियों के साथ कर रही है, उस अन्याय के खिलाफ बुलंद आवाज में मणिपुर के इम्फाल की सड़कों पर देश के तानाशाही सरकार से न्याय की मांग की जाएगी।